हाय गाइस, व्हाट्स अप, क्या हालचाल आप सबके। मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं CA Knowledge Portal. इस video में मैं डिस्कस करने वाला हूं exam form भरने का प्रोसीजर फॉर नवंबर 2020 एग्जाम्स। एंड ध्यान रहे, इस video में मैं सिर्फ और सिर्फ CA Foundation स्टूडेंट्स की बात करूंगा। वैसे तो exam form भरने का प्रोसीजर काफी हद तक कॉमन होता है Foundation में, Inter में या फाइनल में, मगर Inter और फाइनल में कुछ एक्स्ट्रा चीजों का ध्यान रखना होता है, थोड़े बहुत अंदर की फील्ड चेंज हो जाती हैं, इसलिए मैं उनके लिए सेपरेट video बनाऊंगा। वो जो video है वो कल आपको मिल जाएगी हमारे चैनल पे। आज इस video के अंदर सिर्फ और सिर्फ Foundation के स्टूडेंट्स की बात करते हैं। दूसरी बात, यहां पर मैं दोनों कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स के कंसर्न एड्रेस करूंगा। वो स्टूडेंट्स जो पहली बार नवंबर 20 में एग्जाम दे रहे हैं Foundation का, उनको तो पूरा प्रोसीजर मिलेगा ही, साथ साथ वो बच्चे जो मई 2020 में ऑलरेडी एग्जाम फिल कर दिया था जिन्होंने, जिन्होंने अब नवंबर 20 में जिनको शिफ्ट कर दिया गया है, उनकी जितनी भी क्वेरीज थी वो भी इस video में एड्रेस हो जाएंगी। तो video को लास्ट तक देखिएगा, जो भी डाउट आपके मन में आ रहा है, I hope there is a high chance वो इसी video में एड्रेस हो जाएगा। जो इस video में डाउट एड्रेस नहीं होगा उसको आप अपने कमेंट सेक्शन, कमेंट सेक्शन में video में लिख सकते हैं या मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हैं, उनका जवाब भी मैं जल्दी से जल्दी आपको देने की कोशिश करूंगा। ठीक है जी, now let's start. Exam fill करने का प्रोसीजर से पहले ना एक बार हम डेट्स चेक कर लेते हैं। वैसे तो डेट्स आप सबको पता होंगी, मगर फिर भी एक बार जल्दी से डिस्कस कर लें। Exam form सिर्फ वही बच्चा भर सकता है जो नवंबर 2020 में एग्जाम देने के लिए एलिजिबल हो। एलिजिबल कौन होता है? यूजुअली 30 जून तक जो बच्चा रजिस्टर कर लेता है उसी को एलिजिबिलिटी, उसी को एलिजिबिलिटी मिलती है नवंबर एग्जाम में जाने के लिए। मगर इस बार कोविड नाइनटीन के पेंडेमिक को ध्यान में रखते हुए 30 जून की डेट को 31 अगस्त तक पोस्टपोन कर दी थी। ये, ये चीज शायद सबको पता होगी, इसीलिए इस बार लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन 31 अगस्त है, यानी कि अगस्त का महीना अभी स्टार्ट हुआ है। अगस्त के महीने में भी जो बच्चा रजिस्टर करेगा वो भी exam form भर सकता है, क्योंकि ये exam form वो, थर्ड ऑफ सितंबर तक ओपन रहेगा। तो उस तरह आप वहां तक अ, अभी भी रजिस्टर करा के यहां पर सबमिट कर सकते हैं। अगली चीज, कमेंसमेंट फिफ्थ ऑफ अगस्त है, एंडिंग थर्ड नहीं सॉरी फोर्थ सितंबर तक ये exam form ओपन है। अब यहाँ पर exam form भरने के ना दो तरीके होते हैं, अभी हम डिस्कस, दो स्टेप्स होते हैं। पहला, आपको एग्जाम वाली वेबसाइट के ऊपर रजिस्टर करना पड़ेगा, लॉगिन आईडी पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा और फिर उसके बाद अपना exam form को फिल करना पड़ेगा। जो एग्जाम वाली वेबसाइट पे रजिस्टर करने का प्रोसीजर है वो 4 सितंबर 5:30 बजे के बाद नहीं हो सकता। 5:30 शाम बजे, वो लास्ट समय है जब तक आप इस वेबसाइट पे रजिस्टर कर सकते हो, लॉगिन आईडी पासवर्ड क्रिएट कर सकते हो इस एग्जाम वाली वेबसाइट पे। और रात को 12 बजे 11:59 इनफैक्ट वो लास्ट समय है जब आप exam form सबमिट कर पाओगे। तो 4 सितंबर इज दी लास्ट डेट, इस चीज को आप ध्यान में रख लेना, बट मेरे हिसाब से वहां तक जाने की जरूरत ही नहीं है, उससे पहले ही आप एग्जाम फॉर्म सबमिट कर लेना। अभी ये प्रिंट आउट वगैरह की चीजें मैं सब बताऊंगा आपको बाद में, तो अभी के लिए जो रेलेवेंट डेट्स थी वो मैंने आपको फिर से डिस्कस कर ली। Now let us start. सबसे पहली चीज हमारी ये आएगी कि एग्जाम फॉर्म भरते समय हमारे पास कौन सी इंफॉर्मेशन है जो हैंडी होनी चाहिए। ये इंफॉर्मेशन पहले अपने पास रखना। कौन कौन सी? आईसीआई का रजिस्ट्रेशन नंबर। आप सबने जो आईसीआई में रजिस्टर किया आपको एक एसआरएन नंबर मिला होगा, NRO, CRO, WRO, ERO, तो वो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको याद होना चाहिए। कहां पर मिलेगा? जब आपने रजिस्टर किया था, रजिस्ट्रेशन कंफर्मेशन की जब मेल आती है तो मेल आईडी के अंदर भी मेंशन्ड होता है, साथ साथ जो आपको एसएमएस भेजा जाता है उस एसएमएस के अंदर भी आपको ये NRO, CRO, WRO, ERO number दे रखा होगा, तो वो नंबर आपको पता होना चाहिए। साथ साथ ट्वेल्थ क्लास जो अभी क्लियर करी है, इस साल करी है, पिछले सालों में कभी भी करी है आपने, ट्वेल्थ क्लास का रोल नंबर हैंडी होना चाहिए। ये क्यों? क्योंकि एग्जाम में बैठने का one of the eligibility criteria is क्या आपने ट्वेल्थ क्लास क्लियर कर लिया या नहीं कर ली। जिस बच्चे ने क्लियर नहीं करी, जिसका अभी कंपार्टमेंट का एग्जाम पेंडिंग है, वो तो एग्जाम फॉर्म वैसे भी एलिजिबल ही नहीं है भरने के लिए। तो यहां पर आपको ट्वेल्थ क्लास के रोल नंबर आपके पास होना चाहिए, अगर नहीं है तो एग्जाम फॉर्म भरने से पहले उसको ढूंढ के रख लेना, ठीक है जी। नेक्स्ट चीज, जो बच्चे रीअपियर स्टूडेंट्स हैं, यानी जिन्होंने नवंबर 19 में, मई 19 में पहले कभी पेपर दे रखे हैं और अब वो सेकंड या थर्ड अटेम्प्ट में बैठे हैं, चाहे सीपीटी दे रखा हो पहले या फाउंडेशन दे रखा हो, उन बच्चों को पिछला एग्जाम जब भी फाउंडेशन या सीपीटी का दिया था उसकी डिटेल्स भी अपने पास रखनी है। Most of the students November 19 वाले होंगे, आ, आ, जो मई 20 में पेपर दे नहीं पाए, अब नवंबर 20 में देंगे। तो नवंबर 2019 एग्जाम्स में जो भी आपका रोल नंबर था वो भी आपके पास हैंडी होना चाहिए। नेक्स्ट चीज है सेंटर टू बी सिलेक्टेड। अब ये चीज अपने पास हैंडी रखना कि सेंटर आपने कौन सा सिलेक्ट करना है। एग्जाम सेंटर्स जितने भी एलिजिबल हैं, इस बार काफी सारे एडिशनल एग्जाम सेंटर्स नोटिफाई किए थे, तो एग्जाम सेंटर्स एग्जिस्टिंग वाले और एडिशनल वाले दोनों मैंने टेलीग्राम ग्रुप पे कंप्लीट लिस्ट शेयर कर दिया है। लगभग साढ़े चार सौ से पांच सौ एग्जाम सेंटर इस बार टोटल आईसीएआई दे रहा है। तो आप बड़े ध्यान से अपना एग्जाम सेंटर को पहले चूज कर लेना, क्योंकि ये बाद में सेंटर एक, एक बार करेक्शन विंडो मिलेगी उसके बाद चेंज नहीं हो पाएगा, इसलिए बहुत सोच समझ के ही एग्जाम सेंटर को आपने ऑप्ट करना है। अगली चीज, एक डिक्लेरेशन है जो आपको ऑलरेडी साइन कर, करके रखनी है, उसकी स्कैन कॉपी। सर ये डिक्लेरेशन क्या है? डिक्लेरेशन का आपको फॉर्मेट दिखा देता हूं। आपको ये डिक्लेरेशन टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, आपको वहां से आप ये टेलीग्राम ग्रुप से ये डिक्लेरेशन ले सकते हैं। वैसे आईसीएआई की वेबसाइट पे भी ये डिक्लेरेशन मिल जाएगा, मैं अभी आपको दिखाता हूं कहां पर आईसीएआई की वेबसाइट पे है। तो टेलीग्राम ग्रुप से आईसीएआई की वेबसाइट से ये डिक्लेरेशन डाउनलोड कर लेना। इस डिक्लेरेशन में बेसिकली आपको फिल क्या करना है, सब कुछ टाइप किया कराया है, आपने अपना नाम लिखना है, I so and so son and daughter of अपने पेरेंट्स का नाम लिखना है, हेयर बाय डिक्लेयर। अब डिक्लेरेशन को शॉर्ट में बता दूं, डिक्लेरेशन ये कहती है कि मैं ये डिक्लेयर कर रहा हूं कि मैं फाउंडेशन एग्जाम में बैठने के लिए एलिजिबल हूं, और अगर बाद में पाया जाता है कि मैंने एलिजिबिलिटी मीट नहीं करी थी तो आप मेरा एग्जाम का रिजल्ट कैंसिल कर सकते हो। ऑब्वियसली बात है, ये एक तरह से आपसे लिखवाया जा रहा है कि बाद में हम आपसे एक्शन लें तो आप इसमें अपोज नहीं कर सकते। अब यहाँ पर दो चीजें आपको करनी है, नाम लिखने के बाद अपना साइन करना है और पेरेंट्स या गार्जियन के साइन कराने हैं। कोई भी एक पेरेंट के साइन करा सकते हो, दोनों पेरेंट्स के कराने की जरूरत नहीं है। अगली चीज, ये जो डिक्लेरेशन फॉर्म है ये आपको अटेस्ट करवाना है किसी भी चार्टर्ड अकाउंटेंट से, किसी भी गजेटेड ऑफिसर से, चार्टर्ड अकाउंटेंट या फिर गजेटेड ऑफिसर से आप, या हेड ऑफ एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से, इन तीनों कैटेगरी में से किसी से भी अटेस्ट कराना है। अटेस्ट क्यों कराना है? क्योंकि इसके अंदर बेसिकली आप ये डिक्लेयर कर रहे हो कि मैंने ट्वेल्थ क्लास पास कर लिया है एंड इंस्टीट्यूट आप पे बिलीव तभी करेगा अगर कोई ये आपके डिक्लेरेशन अटेस्ट कर ले। तो ये आपको ऑलरेडी किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट से अटेस्ट करा के रखना पड़ेगा। अब यहाँ पर काफी सारे स्टूडेंट्स को I know Covid 19 की वजह से दिक्कत आ रही होगी कि इतनी आसानी से गेस्टेड ऑफिसर, चार्टर्ड अकाउंटेंट शायद ना मिल पा रहा हो, मिल भी पा आसपास वो भी सही, तो ट्रेवल कैसे करें। तो इस कंटेक्स्ट में मैंने थोड़ी देर आज सुबह ही इनफैक्ट टेलीग्राम पे एक अपडेट दी थी आपको कि आईसीएआई के एक मेंबर ने सोशल मीडिया पे पोस्ट किया कि शायद आईसीएआई आने वाले दिनों में इस रिक्वायरमेंट को हटा दे। काफी सारे लोगों ने रिक्वेस्ट करी आईसीएआई को, मैंने भी मेल लिखी आईसीएआई को कि ये रिक्वायरमेंट अटेस्ट करवाने वाली इस बार हटा देनी चाहिए, सेल्फ डिक्लेरेशन के बेसिस पे इस बार हो जाना चाहिए। Now it remains to be seen कि क्या आईसीएआई ये रिक्वायरमेंट हटाएगा या नहीं। फॉर द टाइम बीइंग अगर आप किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट या गजेटेड ऑफिसर इन सबको जान आ, से साइन करवा सकते हो तो आप साइन करवा कर ही अपलोड कर दो। अदरवाइज प्रॉब्लम आ रही है तो आप दो चार दिन वेट कर सकते हो, हो सकता है आईसीएआई ये रिक्वायरमेंट ही हटा दे। तो बेसिकली डिक्लेरेशन फॉर्म में आपने तीन साइन करने हैं, खुद के साइन, पेरेंट्स के साइन कराने हैं और एक चार्टर्ड अकाउंटेंट या गजेटेड ऑफिसर से अटेस्ट कराना है। चार्टर्ड अकाउंटेंट अपनी डिटेल लिख देगा, मेंबरशिप नंबर, स्टैंप वगैरह सब लगा देगा। फिर आपको क्या करना है, इस डिक्लेरेशन फॉर्म को स्कैन करना है और स्कैन करके किसमें कन्वर्ट करना है, स्कैन करके आपको कन्वर्ट करना है इसको जेपीईजी में। जेपीईजी में आप उसको कन्वर्ट करोगे, पीडीएफ में नहीं लेगा। जेपीईजी में भी ये चीज का ध्यान रखना है आपको कि जेपीजी में यहां पर इन्होंने कंडीशन लगा रखी है कि मिनिमम 100 केबी और मैक्सिमम 300 केबी का होना चाहिए। इस चीज का ध्यान रखना, इसके अगर ये चीज आप ब्रीच कर रहे होगे फालतू में आपके एग्जाम में बार बार फॉर्म में एरर आता रहेगा, आप फालतू में परेशान होते रहोगे, तो इस चीज को ध्यान रखना। अब आपकी जो जेपीजी फाइल फोटो क्लिक करी है आपने, अगर वो हैवी आ रही है उसको कंप्रेस करना, गूगल में टाइप करोगे कंप्रेस जेपीईजी फाइल्स, बड़ी आसानी से आपको कोई भी वेबसाइट मिल जाएगी जिससे आप कंप्रेस कर सकते हो। तो इस केबी का ध्यान रखना कि आपको इसी स्टोरेज स्पेस के बीच में ही आपको फाइल को रखना है। तो ये मैंने आपको बता दिया कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। डिक्लेरेशन फॉर्म पहले ही हैंडी रखना। अब शुरू करते हैं कि हमें जाना कहां पर है। सबसे पहले आप हर चीज आईसीएआई की वेबसाइट से मैं आपको बताता हूं, आईसीएआई की वेबसाइट से जाना है। यहां पर आईसीएआई की वेबसाइट पे आप देखोगे एग्जामिनेशन दिख रहा है, उस एग्जामिनेशन को प्रेस करना है और वो आपको एक अलग वेबसाइट पे ले जाएगा। मैं आपको फुल स्क्रीन कर देता हूं ताकि आपको क्लियरली दिख सके। एग्जामिनेशन को प्रेस करने के बाद आप इस वेबसाइट पर रीडायरेक्ट हो जाओगे। वेबसाइट का नाम है I C I exam dot I C I dot O R G. ये हमारी एग्जाम रिलेटेड वेबसाइट है जिसपे एग्जाम से रिलेटेड फॉर्म, एडमिट कार्ड वगैरह सब यहीं पर ही आपको मिलेंगे। अब इसके अंदर आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड चाहिए होगा। जो बच्चे ऑलरेडी मई 2020 में थे उनको, उनके पास तो लॉगिन आईडी पासवर्ड हो गई। अच्छा, इससे पहले मैं एक चीज बताऊं, कुछ बच्चों का डाउट आ रहा था डिक्लेरेशन फॉर्म जो भी मैंने बताया उससे रिलेटेड कि क्या डिक्लेरेशन फॉर्म उन बच्चों को भी भरना है जो मई 20 के अंदर ऑलरेडी exam form भर चुके हैं और जो शिफ्ट कर रहे हैं। तो I think अभी तक आईसीएआई ने इसके ऊपर कुछ भी मना करने के लिए कोई एफएक्यू नहीं निकाला। तो the logical conclusion is declaration form जो अभी मैंने आपको दिखाया वो हर बच्चे को सबमिट करना है। फिर चाहे आप एक फ्रेश स्टूडेंट हो जो पहली बार नवंबर 20 में अपीयर हो रहा है या आप ऑलरेडी मई 20 में exam form भर रखा था, आपको भी डिक्लेरेशन फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा, क्योंकि आईसीएआई ने इसके ऊपर कुछ कमेंट नहीं किया तो इट इज लॉजिकल दैट सारा exam form फिर से ही फिल होगा। ठीक है जी। अब जो बच्चों ने ऑलरेडी इसके ऊपर लॉगिन आईडी पासवर्ड बना रखा है, जिन्होंने पहले exam form पास में भर रखा है, वो उनके पास तो लॉगिन आईडी पासवर्ड होगा, मगर जो पहली बार रजिस्टर कर रहे हैं उनको मैं बता दूं आपको कहां जाना पड़ेगा। न्यू यूजर रजिस्टर जो नीचे ऑप्शन दे रहा है वहां पर आपको जाना है। ध्यान देना, इससे पहले जो लॉगिन आईडी पासवर्ड आप बच्चों के पास होगा वो एसएसपी पोर्टल का होगा, जिसके अंदर आपका N R O C R O at the rate I C I dot in और एक आपको पासवर्ड मिलता है, वो एसएसपी पोर्टल का लॉगिन आईडी पासवर्ड है, वो यहां पर नहीं चलेगा। इस वेबसाइट का लॉगिन आईडी पासवर्ड आपको अलग से क्रिएट करना पड़ेगा। तो जिनके पास है वो सीधा लॉगिन कर सकते हैं, बाकियों को मैं आपको बता देता हूं। न्यू यूजर पे आ जाएंगे, बड़ा ही सिंपल स्टेप है, आपको बेसिक डिटेल्स बतानी है। बेसिक डिटेल्स के अंदर क्या क्या है एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले है एग्जामिनेशन। एग्जामिनेशन में आप क्या सेलेक्ट करोगे, आप Foundation सेलेक्ट करोगे। फिर आपका प्रीफिक्स एनआरओ सीआरओ वगैरह होगा, आप यहाँ पर डाल दोगे। लेट से एनआरओ डाल दिया मैंने। डेट ऑफ बर्थ आपको डालनी है और ध्यान देना डेट ऑफ बर्थ वही होनी चाहिए जो आपने पहले डाली थी at the time of registration. जैसे ही आप डेट ऑफ बर्थ डाल दोगे ना, यहां पर वो आपका नाम डिस्प्ले करने लग जाएगा। एक चीज का ध्यान रखना, ऑलरेडी यहां पर आपका नाम डिस्प्ले होने लग जाएगा, यहां पर आ जाएगा, जिससे कंफर्म हो जाएगा कि आपने एनआरओ और डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल सही डाली है। फिर अपनी प्राइमरी ईमेल आईडी डाल देना। प्राइमरी ईमेल आईडी मतलब ये वही ईमेल होनी चाहिए जो आपने रजिस्ट्रेशन के समय दी थी। अगर भूल चुके हो तो एसएसपी पोर्टल में अन, अंदर लॉगिन करके देख लो, वहां डिटेल्स में दे रखा होगा। वही ईमेल डालना और वही मोबाइल नंबर डालना जो वहां पर दी थी। ईमेल आईडी आप ध्यान देना, आपको दो बार डालना है। एक सेकेंडरी ईमेल आईडी डाल सकते हो, ये ऑप्शनल है, आपकी मर्जी है। सिमिलरली लैंडलाइन भी ऑप्शनल है, मर्जी है। तो यहां पर आप आई डू कंफर्म को यहां पर टिक करोगे and then you will press on register. Register के प्रेस होने के बाद अगली स्क्रीन पे आपको ऐसे एक विंडो दिखेगी जिसके अंदर आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड दे रखा होगा। एग्जैक्टली ऐसी नहीं होगी क्योंकि वहां पे स्टेप वन ऑफ वन टू लिखा होगा और ये लॉगिन आईडी पासवर्ड आपको सेव करके रखना है। ध्यान देना, ये लॉगिन आईडी पासवर्ड आपको तब तक काम में आता रहेगा जब तक आप सीए फाइनल में रहोगे। सारे एग्जाम फॉर्म, एडमिट कार्ड सब इसी लॉगिन आईडी पासवर्ड से होंगे। तो बेसिकली आपके दो अलग अलग लॉगिन आईडी पासवर्ड हो जाएंगे। एसएसपी पोर्टल, पोर्टल का लॉगिन आईडी पासवर्ड अलग होगा, यहाँ का लॉगिन आईडी पासवर्ड अलग होगा। अभी आपका प्रोसेस रजिस्ट्रेशन का पूरा नहीं हुआ, आगे बढ़ोगे तो अगली विंडो आएगी। इस स्टेप के अंदर आपको क्या करना है, बेसिकली आपको अपनी सारी डिटेल वगैरह फिर से वेरीफाई करनी है। कुछ डिटेल यहाँ पर ऑलरेडी प्री फिल्ड होंगी, कुछ आपको डालनी है। Name of the candidate, father's name, gender, basic details यहाँ डिफरेंटली एबल्ड के अंदर most of the students no लिखेंगे। जो डिफरेंटली एबल्ड स्टूडेंट येस लिखेंगे उनके लिए स्पेशल गाइडलाइंस हैं, वो गाइडलाइंस मैं इस वीडियो में डिस्कस नहीं कर रहा। वो गाइडलाइंस मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक दे दूंगा और टेलीग्राम ग्रुप पे भी डाल दूंगा। डिफरेंटली एबल्ड स्टूडेंट्स उन अलग से जो उन पे एप्लीकेबल गाइडलाइंस हैं उनको पढ़ सकते हैं। वैसे मेजोरिटी स्टूडेंट्स यहाँ पर नो सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपको एक सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करना है ड्रॉप डाउन में से। ये सिक्योरिटी क्वेश्चन इसके लिए आपके यूज होगा कि कल को आप कभी अपना पासवर्ड भूल जाओ तो ये सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको हेल्प करेगा। तो ड्रॉप डाउन में अलग-अलग तरह के सिक्योरिटी ऑप्शन क्वेश्चन होंगे, आप अपना सिक्योरिटी क्वेश्चन और उसका आंसर सेव करके रखोगे along with user ID and password, ताकि फ्यूचर के अंदर कभी आप उसे फेच कर सको। वैसे हमेशा आंसर ऐसा रखना जो आप ना भी लिखो तो भी आपको वो आंसर याद रहे। फिर इसके बाद यहाँ पर एड्रेस वगैरह बेसिक डिटेल्स आपको डालनी पड़ेंगी, विच इज सिंपल. ये सारी डिटेल डालने के बाद लास्ट में आप प्रेस करोगे सेव डिटेल्स के ऊपर, ये आपका सेकंड स्टेप भी हो जाएगा। और सेकंड स्टेप पूरा होने के बाद आपको इस तरह की विंडो दिखेगी जिसके अंदर फिर से आपके सामने स्टेप टू ऑफ टू होगा और वही यूजर आईडी और पासवर्ड आपको फिर से दिख रहा होगा। तो पहला स्टेप करने के बाद भी लॉगिन आईडी पासवर्ड आएगा और दूसरा स्टेप करने के बाद भी लॉगिन आईडी पासवर्ड आएगा। अब आपका लॉगिन आईडी पासवर्ड और आपका सिक्योरिटी क्वेश्चन आपने एक अलग से जगह पे लिख लिया है। नाउ फ्रॉम देयर आपको डैशबोर्ड पे जाना है। आप डैशबोर्ड पे यहां से डायरेक्टली जा सकते हो। जैसे ही आप डैशबोर्ड पे आओगे आपको डैशबोर्ड पे इस तरह से स्क्रीन दिखेगी। यहाँ पर टॉप लेफ्ट कॉर्नर में आपको फोटो और सिग्नेचर दिख रहे होंगे। ये फोटो और सिग्नेचर उन्होंने ऑटोमेटिकली फेच किए होंगे जो पहले आपने दिए थे वहां से। कुछ स्टूडेंट्स के यहाँ पर शायद फोटो और सिग्नेचर ना आ रहे हो, जैसे ये स्टूडेंट है उसकी भी फोटो और सिग्नेचर यहाँ पर नहीं आ रहा था। फोटो और सिग्नेचर अगर नहीं आ रहा तो उसकी वजह से क्या दिक्कत आ सकती है और उसे कैसे सॉल्व करना है वो मैं आगे आपको बता दूंगा वीडियो के अंदर। बाकी अगर फोटो और सिग्नेचर नहीं भी आ रहा तो डरने वाली बात नहीं है। अब पहली बार जब आप जैसे ही एंटर करोगे आपको यहाँ पर दिखेगा कि यहाँ पर आपका ईमेल आईडी और फोन नंबर दोनों ही वेरीफाइड नहीं है, अनवेरीफाइड है। तो दोनों में से एटलीस्ट एक चीज को तो वेरीफाई आपको करना ही चाहिए, तभी आप आगे बढ़ेंगे, क्योंकि उसी वेरीफाइड ईमेल आईडी या फोन नंबर पे ही आपको सारी इंटीमेशन आएगी। तो यहाँ पर मैंने खुद ट्राई करके देखा, थोड़ा ओटीपी आने में प्रॉब्लम है, दोनों में से एटलीस्ट एक चीज को तो आप यहाँ पर वेरीफाई कर लेना। जब एक बार आप वेरीफाई कर लोगे तो ये सारा जो रेड में दिख रहा था वो आपको हट जाएगा। फिर आपके सामने ये क्लियर कट यहाँ पे दिख जाएगा, apply and track your application. जो भी स्टूडेंट्स पहली बार कर रहे हैं उनको यहाँ पर सीधा नवंबर 20 वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, जबकि जो मई 20 वाले बच्चे हैं उनको अपनी प्रीवियस फॉर्म जो उन्होंने सबमिट करे थे वो भी यहाँ पर दिख रहे होंगे। ध्यान देना, इवन इफ आपने मई 20 के अंदर ऑलरेडी exam form भरा था, अब आपको अपना exam form कंप्लीटली न्यू भरना है। उसमें से कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो आपको कम करनी है। डिक्लेरेशन फॉर्म भी आएगा, exam form भी आपको कंप्लीट भरना है। आपके लिए बस एक माइन्यूट सा चेंज होगा पेमेंट करते समय, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, इस स्टूडेंट की मैंने ऑलरेडी कुछ डिटेल्स डाल रखी थी, इसलिए यहाँ पर एडिट ऑप्शन आ रहा है, अदरवाइज आपके यहाँ पर फिल ऑप्शन आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या दिखेगा, एग्जाम एप्लीकेशन फॉर्म में जैसे ही आप आएंगे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर दे रखा होगा यहाँ पर, वही आईसीआई वाला। फिर आपको अगला क्वेश्चन है, have you ever have you converted from CPT to foundation. Most of the students इसका आंसर नो करेंगे, सिर्फ वही बच्चे इसको यस करेंगे जो पहले सीपीटी में हुआ करते थे और उन्होंने कन्वर्ट किया है। ये डेट ऑटोमेटिकली आपकी आ चुकी होगी बेस्ड ऑन जिस दिन भी आपने रजिस्टर किया था। ये अब पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर आपको डालना है। ये पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर क्या चीज है, ये चार डिजिट का नंबर आपको अपने आप डालना पड़ेगा। कोई भी चार डिजिट रख लो जिनको आप याद रख सकते हो। जब आपका रिजल्ट आएगा ना लास्ट में, रिजल्ट देखने के लिए ये पिन यूज होगा। ये पिन इसलिए डलवाते हैं ताकि सिर्फ आप ही अपना रिजल्ट देख सको, कोई आपका, किसी को आपका रोल नंबर वगैरह पता भी हो तो भी कोई पर्सन आपका रिजल्ट देख नहीं सकता। इसलिए ये फोर डिजिट का पिन आपको यूनिक खुद क्रिएट करना है। One two three four zero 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 ऐसा पिन मत क्रिएट करना, कोई ऐसा यूनिक पिन क्रिएट करना, अपनी डेट ऑफ बर्थ वगैरह क्रिएट कर लेना ताकि आप ही अपना रिजल्ट देख सको या कोई यूनिक नंबर देखना। आगे आपको अगली डिटेल डालनी है कि आपने ट्वेल्थ क्लास कब क्लियर किया। ये हर बच्चे को डिटेल डालनी पड़ेगी, चाहे वो 2020 में उसने ट्वेल्थ क्लियर किया है या कभी पहले का ट्वेल्थ क्लास क्लियर करी है। तो इसके अंदर आप ड्रॉप डाउन के अंदर ऑलरेडी पास्ट सेलेक्ट करोगे। ईयर ऑफ क्वालिफिकेशन 2020, 2019 कोई भी हो सकता है। ये आपको रोल नंबर डालना है आपका, और यहाँ पर बोर्ड ऑफ क्वालिफाइंग में ड्रॉप डाउन में सीबीएसई, आईसीएसई तो दे ही रखे हैं। अगर आप किसी स्टेट बोर्ड से एफिलिएटेड हो तो आपको स्टेट बोर्ड सेलेक्ट करना है इस पर्टिकुलर ऑप्शन के अंदर। अब अगली डिटेल किसके लिए, detail of latest previous appearances. ये डिटेल अगर आप पहली बार नवंबर 20 एग्जाम दे रहे हो तो ये डिटेल आपको ब्लैंक छोड़ देनी है, आपको इस डिटेल के अंदर कुछ भी नहीं भरना। ये डिटेल सिर्फ वही बच्चा भरेगा जिसने ऑलरेडी Foundation का या सीपीटी का एग्जाम दे रखा है, राइट। आगे है सबसे इंपॉर्टेंट चीज सेंटर सिलेक्शन, इसको बड़े ध्यान से करनी है आपने। रीजन ऑफ सेंटर सिलेक्शन जब आप सेलेक्ट करोगे तो ड्रॉप डाउन में आपको चार रीजन दिखेंगे, नॉर्दर्न, सदर्न, ईस्टर्न और वेस्टर्न। आपका जो भी जहां पर भी फॉल कर रहा है सेंटर, आप उस रीजन को सेलेक्ट करोगे, राइट। उसके बाद सिटी ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर, ये बड़े ध्यान से सेलेक्ट करना है। मोस्ट ऑफ दी केसेस में तो सिटी एक ही आपको दिख जाएगी वहां पर जो भी सेंटर होगा। कुछ केसेस में ऐसा है जैसे दिल्ली हो गया, पुणे हो गया, आपका मुंबई हो गया, चेन्नई हो गया, ये एक सिटी में भी ना डिफरेंट फेजेस डिवाइडेड हैं, जैसे दिल्ली वन, दिल्ली टू, दिल्ली थ्री, दिल्ली एट तक हैं। तो उस केस में बड़े ध्यान से चूज करना कि कौन से वाला आपने सेलेक्ट करना है। मान लो आप दिल्ली वन चूज करोगे ना, तो यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा दिल्ली वन कौन कौन से दिल्ली के एरियाज को कवर कर रहा है, दिल्ली टू में वो एरियाज कवर हो जाएंगे। तो इस चीज को बड़े ध्यान से करना। सेंटर का एक कोड होगा आपका, मीडियम बड़ी बड़े ध्यान से देखना है आपने, मीडियम इंग्लिश चूज करना है या हिंदी चूज करना है। वो बच्चे जो हिंदी मीडियम चूज करते हैं उनको ध्यान रखना, आपका जो बीसीआर का पेपर होता है लॉ के अंदर जो 40 मार्क्स का होता है ना, BCR business communication and reporting, वो पेपर आपका इंग्लिश में रहेगा even if you select the medium as Hindi, otherwise बाकी सब कुछ आप हिंदी में कर सकते हो। तो मीडियम को भी आप ध्यान देना। इसके बाद आपको यहाँ पर अपलोड करनी है वो डिक्लेरेशन जिसकी मैं बात कर रहा था, और यहाँ पर क्लियरली क्या रखा है, जो साइज है वो 100 से 300 केबी के बीच में होगा। ध्यान रखना अगर इस साइज को आप ब्रीच कर रहे हो तो आप यहाँ पर सेव एंड प्रीव्यू आगे नहीं कर पाओगे। सेव एंड सेलेक्ट करने के बाद आपको अगली विंडो के अंदर फिर से सारी डिटेल एक साथ दिखेगी। आपको एक बार अपनी डिटेल फिर से सारी चेक कर लेना। डिटेल चेक करने के बाद आप सीधा लास्ट में आ जाएंगे। आप लास्ट में आएंगे तो यहाँ पर आपको फी डिटेल्स दिखेंगी। Foundation के लिए आपकी जो फीस है वो है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज। फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज आपकी आ, फीस पे करनी है इसके अंदर आपको Foundation के अंदर। Inter के लिए अलग होती है, मगर Inter का भी मैं डिस्कशन करूंगा नहीं। लेट फीस फिलहाल जीरो आ रही है। अगर आप लेट फीस, आपकी लास्ट डेट है twenty fifth of August, I think, I may be wrong, twenty fifth या ट्वेंटी सिक्स्थ है, उसके बाद लेट फीस चालू हो जाएगी चार सितंबर तक। तो आप उस डेट से अगर पहले पहले रजिस्टर करोगे आपकी लेट फीस जीरो ही रहेगी। यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस आएगा उस स्टूडेंट में जो पहली बार exam form भर रहा है वर्सेस वो स्टूडेंट जो मई में ऑलरेडी exam form भर चुका है। मैं आपको एक बार दिखा दूं, एक और स्टूडेंट का भी मैंने भरा था जिसने मई के अंदर ऑलरेडी exam form भर रखा था। तो जो बच्चे ने मई में ऑलरेडी exam form भर रखा है उसको यहां पर ध्यान देना क्या लिखा मिलेगा, already paid in May twenty accordingly payable zero होगा। अगर आप मई के अंदर ऑलरेडी exam form भर चुके हो तो आपका पेबल जीरो आ रहा होगा। ऑन दी अदर हैंड ये जो स्टूडेंट जिसकी आईडी मैं यूज कर रहा हूं वो पहली बार उसके लिए सबमिट कर रहे हैं, इसलिए उसकी पेमेंट यहां पर फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज आपको दिख रही है। That is the only point of difference till now between a student जो पहली बार नवंबर ट्वेंटी में दे रहा है वर्सेस अ स्टूडेंट जो मई ट्वेंटी के अंदर है। इसके अंदर आप यहां पर I agree press करोगे और I agree के बाद फाइनल सबमिट यहां पर आप प्रेस करोगे। फाइनल सबमिट से पहले एक बार ध्यान से डिटेल अपनी फिर से चेक कर लेना। फाइनल सबमिट के बाद आपको इस तरह की एक विंडो दिखेगी जहां पर फाइनल आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज दिख रहे होंगे और उसके बाद आपको मेक पेमेंट में जाना है। यहां पर फिर से एक डिफरेंस आएगा, जिस बच्चे ने पहली बार नवंबर ट्वेंटी में भर रहा है फॉर्म उसको तो ऐसी विंडो दिखेगी, जो मई ट्वेंटी के बाद आ रहा है उसको ऐसी विंडो नहीं दिखेगी। उसको मैं आपको दिखाता हूँ, स्क्रीनशॉट लिया था मैंने।
जिस बच्चे ने ऑलरेडी फीस पे कर रखी है उसको यहाँ पर इस तरह से दिखेगा, you have been sub, you have successfully submitted the exam form, you have already paid the exam fees in May 20, hence no payment is required to be made. Basically उनका exam form फिल हो गया है, नवंबर 20 वालों को अभी एक स्टेप एक्स्ट्रा करना है, उनको पेमेंट करनी है। तो आओ एक बार मेक पेमेंट के अंदर जाकर ऑप्शंस देखते हैं। जैसे ही आप मेक पेमेंट में जाओगे वो आपको अलग-अलग तरह के ऑप्शंस दिखा देगा। देखते हैं, मैंने भी नहीं देखा अभी तक ये पेज, कौन कौन से ऑप्शन है। पेटीएम है, डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, भीम ऐप है, नेट बैंकिंग है। तो मैं नेट बैंकिंग से पेमेंट करता हूँ। हाँ जी, पेमेंट होने के बाद इस तरह से आपके सामने एक विंडो आएगी। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड पीडीएफ। अब ये डाउनलोड पीडीएफ आपको बड़े ध्यान से करना है। जैसे पीडीएफ आप ओपन करेंगे, पीडीएफ के अंदर आपको आपकी सारी डिटेल दिख रही होंगी। अब बड़े ध्यान से सुनना ये वाली चीज। अगर इस पीडीएफ के अंदर आपको यहाँ पर अपनी फोटोग्राफ और यहाँ पर अपने सिग्नेचर ऑलरेडी दिख रहे हैं तो this is the end of the procedure. इसके बाद आपको फिजिकली कुछ भी सबमिट नहीं करना आईसीएआई के पास। फिर से भी रिपीट कर रहा हूं, अगर यहाँ पर ऑटोमेटिकली आपको अपनी फोटोग्राफ और यहाँ पर बच्चे के आपको, अ, स्कैंड, अ, सिग्नेचर दिख रहे हैं, आपको फिजिकली सबमिट नहीं करना, कुछ भी सबमिट नहीं करना। यहीं पर आपका प्रोसीजर खत्म हो जाएगा। आईसीएआई पे सेंटर पे जाकर या कुरियर करवा के कुछ नहीं भेजना। मगर जैसे कि आप देख रहे हो इस स्टूडेंट की, और आपके केस में भी हो सकता है शायद आपकी फोटो और आपके सिग्नेचर यहाँ पर डिस्प्ले ना हो। उस केस में आप क्या करोगे, ये जो आपका फाइनल पीडीएफ डॉक्यूमेंट निकला है exam form के बाद, आप इसका प्रिंट निकालोगे, उसके अंदर ये सारी डिटेल सबमिट फिल करोगे, जहां पर आपको अपने सिग्नेचर करने हैं, पेरेंट्स के सिग्नेचर कराने हैं। यहां पर अपनी दो फोटोग्राफ पेस्ट करोगे और यहां पर अपने सिग्नेचर करोगे, यहां पर सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट अपने सिग्नेचर करोगे। अब ध्यान देना, इसके बाद ये वाला फॉर्म भी आपको एक चार्टर्ड अकाउंटेंट या गजटेड ऑफिसर या head of any, uh, education institution से करवाना पड़ेगा अटेस्ट। वो अटेस्ट करते समय आपकी फोटोग्राफ को भी अटेस्ट करेंगे। ये लेफ्ट वाली फोटोग्राफ अटेस्ट होएगी, राइट वाली फोटोग्राफ को अटेस्ट नहीं करवाना। तो दो में से एक फोटोग्राफ अटेस्टेड होएगी, एक विदाउट अटेस्टेड। अटेस्टेशन आपको पता ही होगा, अक्रॉस यहाँ पर साइन होते हैं। जैसे मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं तो मैं इस तरीके से अक्रॉस साइन करूंगा फोटो के ऊपर, और नीचे भी अपनी डिटेल दूंगा, चार्टर्ड अकाउंटेंट अपनी डिटेल देगा या गजटेड मेंबर यहाँ पर अपनी डिटेल देगा। ये प्रोसीजर आपको तभी करना है अगर आपकी फोटोग्राफ यहाँ पर डिस्प्ले नहीं हो रही। मैं यहाँ पर दिखाता हूँ, कुछ बच्चों को इस तरह का पीडीएफ डॉक्यूमेंट मिलेगा जहां पर ऑलरेडी उनकी फोटोग्राफ भी दिख रही होगी और उनका सिग्नेचर भी दिख रहा होगा। ऐसे बच्चों को कुछ भी नहीं करना, कोई फिजिकल वेरीफ-, फिजिकल सबमिशन नहीं करनी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हमें फिजिकल सबमिशन कहाँ करनी है।
तो ये हमारा एड्रेस है जिसके ऊपर आपको रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू अपने इस पीडीएफ वाले फॉर्मेट फॉर्म को भेजना है। ये जो मेन न्यू दिल्ली का एड्रेस है, यहीं पर आपको रजिस्टर्ड पोस्ट से भेजना है। ध्यान देना, आईसीआई की गाइडलाइंस बोलती है कि कुरियर के थ्रू भी मत भेजो, सिर्फ और सिर्फ जो पोस्ट ऑफिस का रजिस्टर्ड पोस्ट या स्पीड पोस्ट होता है उसी के थ्रू भेजना। बट आई वुड सजेस्ट अगर आपके आसपास कोई पोस्ट ऑफिस नहीं है तो स्पीड पोस्ट की जगह आप कुरियर से भी भेज सकते हो। आईसीआई की गाइडलाइंस मना करती हैं, बट ऐसा नहीं है कि आज की डेट में कुरियर रिलायबल नहीं है, कुरियर भी आपका पहुंचा देंगे। ये तो हो गया अगर आपने स्पीड पोस्ट या कुरियर के थ्रू भेजना है। कुछ ऐसे भी सेंटर्स हैं जहां पर आप फिजिकली सबमिट करा सकते हो। पूरी इंडिया के अंदर उन्होंने ऐसे 16 सेंटर्स दे रखे हैं जहां पर आप फिजिकली भी जाकर इस पीडीएफ को सबमिट कर सकते हो, अटेस्टेड पीडीएफ को। तो ये जो 16 सेंटर्स का लिस्ट है ये मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल रहा हूं, आप टेलीग्राम ग्रुप से देख सकते हो इस लिस्ट को। अदरवाइज मेरा सजेशन यही है, पेंडेमिक का समय है, आप यहाँ पर स्पीड पोस्ट के थ्रू भेज दीजिए। स्पीड पोस्ट नहीं हो सकता तो कुरियर के थ्रू भेज दीजिए। फिर से एक चीज को बोल रहा हूं, हर बच्चे को नहीं भेजना है, बहुत बच्चे गलती करते हैं, सिर्फ उन्हीं बच्चों को अपना पीडीएफ अटेस्ट करवा के भेजना है जिनकी फोटोग्राफ और सिग्नेचर नहीं दिख रहा। ठीक है जी। सो ये था हमारा complete process of submission of exam form. I hope आपके सारे डाउट्स इसमें क्लियर हो गए होंगे। इसके अलावा आपके कोई भी और डाउट्स हैं एग्जाम फॉर्म सबमिशन से रिलेटेड, आप मुझे Instagram पे भेज सकते हैं। मेरी Instagram आईडी आपको ऊपर दिख ही रही होगी, नहीं तो आप कमेंट सेक्शन में भी मुझसे पूछ सकते हैं। कोई भी जो है, जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेरीज होंगी उससे रिलेटेड मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, डरने वाली बात नहीं है। और अभी आपके पास काफी समय बचा है जिसमें आप ये कर सकते हो। ठीक है जी। Thank you so much for watching this video. Do share this video with all your friends who are also trying to submit their exam form for November 20. All the very best for examination. This was CA Sanchit Grover with you.